Hi guys, welcome. This is your sir Aditya Wadhwa and welcome to our daily series जिसका नाम है 5 MCQs daily. आज हमारा लेक्चर नंबर 19 है। लेक्चर शुरू करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें। नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में है मेरे फुल कोर्स का, you can buy that full course. MCQs जितने भी अभी तक करें हमने उसकी playlist नीचे डिस्क्रिप्शन में है। Every Sunday we are doing 10 year past year questions जिसका नाम है Chal Peeche, तो पीछे चलेंगे every Sunday at 11 AM in the morning, तो उसका लिंक भी नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Now let us just start our 5 MCQs आज के। आज के टॉपिक है हमारे पास बुक 3 से, और बुक 3 से जो हमने टॉपिक्स उठाए हैं that is आपका फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स और comparative common size statement. Basically आज बात करेंगे पीएनएल और बैलेंस शीट की, कि देखते हैं क्या क्या होता है, इनको किन किन नामों से भी जाना जाता है। Comparative statement show the changes in, comparative statement कैसे कैसे चेंजेस दिखाए जाते हैं कंपैरेटिव में, तो हमारे पास एब्सोल्यूट अमाउंट्स भी होते हैं और परसेंटेजेस भी होते हैं, दोनों होते हैं। तो कहीं ना कहीं नीचे ऑप्शन होगा जहां पर दोनों लिखे होंगे। ये दिख रहा है सब बच्चों को सी ऑप्शन, तो C is the correct answer हमारे पास, A and B. Percentage change भी होता है वहां पर और एब्सोल्यूट चेंज भी होता है। आगे बढ़ते हैं। From the financial statement analysis the creditors are interested to know. Creditors क्या जानना चाहते हैं? पहले तो क्रेडिटर्स होते क्या हैं? क्रेडिटर्स वो लोग होते हैं जिन्होंने हमें उधार दे रखा होता है, तो हमने उनके पैसे लौटाने हैं, तो वो क्या जानने में ज्यादा इंटरेस्टेड होंगे इन चारों ऑप्शन में से। Let us सी। पहला कहता है लिक्विडिटी। लिक्विडिटी बोले तो लिक्विड, लिक्विड बोले तो लिक्विड कैश कितना है कंपनी के पास। तो this is a valid point. मैं अगर क्रेडिटर होता किसी कंपनी का तो मैं जानना चाहता कि इनके पास लिक्विड कैश कितना और कैसा पड़ा हुआ है। आगे बढ़ते हैं, प्रॉफिट। प्रॉफिट जानना चाहते हैं बट इतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है प्रॉफिट जानना, मेन जानना ज़रूरी है कैश कितना है। आगे एफिशिएंसीज, काम एफिशिएंसी से करें ना करें क्रेडिटर को क्या लेना देना। अगर कोई एम्प्लॉय एफिशिएंसी से काम नहीं कर रहा क्रेडिटर वो थोड़ी ना सोचेगा। आगे कहता है शेयर कैपिटल। शेयर कैपिटल से भी क्रेडिटर्स को मतलब नहीं होता कि किसने कितना पैसा बिजनेस में लगाया हुआ है, उनको अपने पैसे से मतलब है बस। आगे बढ़ते हैं। While preparing common size balance sheet, each item of balance sheet is expressed as a percentage of. जिन बच्चों ने ये चैप्टर कर लिया सबको पता है कॉमन साइज के अंदर टोटल एसेट्स और टोटल लाइबिलिटीज को 100 लिया जाता है। तो हमारे पास यहाँ पर ऑप्शन है टोटल एसेट्स का, उसको हम लोग टिक करते हुए चलेंगे। और आगे बढ़ते हैं, which analysis is considered as dynamic. ये क्वेश्चन अच्छा है, ये वाला और लास्ट वाला जो क्वेश्चन है which analysis is considered as static. तो सबसे पहले आपको डायनामिक और स्टैटिक का मीनिंग पता होना चाहिए। डायनामिक का मतलब होता है चेंजिंग, जो चेंज होता रहता है हमारे पास। जैसे हम कहते हैं एनवायरनमेंट इज डायनामिक, कभी भी कुछ भी हो जाता है, कुछ भी चेंज होने लग जाता है। Political environment is also dynamic, या हम कहते हैं this is, he is a very dynamic person, यानी कि इसको जो मर्जी चीज करने को बोल दो ये कर लेता है, he can change and evolve according to the situation. Static का मतलब होता है जो सेम रहता है, स्टैटिक का मतलब होता है जो सेम रहता है, जिसमें ज्यादा चेंजेस आप विजिबल नहीं कर सकते। तो नीचे कहते हैं horizontal analysis, vertical analysis, internal analysis, external analysis.
दोनों क्वेश्चन में सेम ऑप्शंस हैं। तो इंटरनल और एक्सटर्नल कुछ भी नहीं होता हमारे पास। जो इंटरनल एनालिसिस है वो इंटरनल लोगों के लिए होता है, मैनेजमेंट के लिए होता है। External analysis is for the users. हमारे पास डेटर्स, क्रेडिटर्स, कस्टमर, सप्लायर्स, तो यहाँ पर इसकी बात नहीं हो रही। यहाँ पे आंसर है हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल। अब हॉरिजॉन्टल एनालिसिस क्या होता है? हॉरिजॉन्टल में हम लोग क्या लेते हैं? अगर आप लोगों ने यहाँ पर कंपैरेटिव कॉमन साइज किया तो हॉरिजॉन्टल में आप लोग यहाँ पर previous year, current year, previous year, current year, या फिर एब्सोल्यूट चेंज और परसेंटेज चेंज, हम लोग ये सब चीज़ें लेते हैं। एब्सोल्यूट चेंज, परसेंटेज चेंज। तो बेसिकली हॉरिजॉन्टल एनालिसिस कैसे चल रहा है? ऐसे चल रहा है। ऐसे बोले तो हमारे पास कई सारे कॉलम्स हैं, हम previous year, current year, percentages सारा ऐसे यहाँ पर हम हर, हर आइटम का यहाँ पर एनालिसिस करते हैं। This is known as horizontal. Horizontal बोले तो ऐसे फ्लैट में जो लाइन है, वर्टिकल बोले तो सीधा ऊपर से नीचे, हॉरिजॉन्टल बोले तो लेफ्ट टू राइट या राइट टू लेफ्ट। तो ये हमारे पास हॉरिजॉन्टल एनालिसिस है। यहाँ पर हम चेंजेस की बात कर रहे हैं। देखो एब्सोल्यूट चेंज की बात करी हमने यहाँ पर, तो दैट मीन्स जो डायनामिक होगा उसके अंदर हमारा आंसर रहेगा क्या? एब्सोल्यूट चेंज वाला जो है। डायनामिक में हमारे पास horizontal analysis will be the answer. Static की बात करें तो अगर स्टैटिक में हम लोग देखें, हम अपनी बैलेंस शीट अगर एक साल की नॉर्मली बनाएं तो हम यहाँ पर इक्विटी एंड लायबिलिटीज़, फिर हमारे पास इसके अंदर और भी बहुत सारी चीज़ें आती हैं, शेयर होल्डर्स फंड्स, फिर हमारे पास N C L non current liabilities होता है एक major head, then we have a major head current liabilities. तो ऐसे चल रहा है नीचे। जब हम ऊपर से नीचे आ रहे हैं, हम बस यहाँ पर अपनी अपनी फिगर्स लिख रहे हैं, कुछ भी चेंजेस नहीं दिखा रहे हैं, तो ये स्टैटिक रहता है, सेम रहता है हमारे पास। तो यहाँ पर दिस, इसका answer will be static. Which analysis is considered as static, vertical will be इसका आंसर। आई होप आपको समझ में आया। कुछ नए क्वेश्चंस निकल के आते हैं हर एमसीक्यू वाले लेक्चर में। मेक श्योर आप सारे के सारे देख रहे हो, नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट जाओ और देखो इन्हें। थैंक यू सो मच। अगले दिन मिलेंगे हम लोग, नेक्स्ट डे मिलेंगे। I will see you there, bye bye.